नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है CHARCHAA में। दोस्तों कितना भी समझाओ, कितना भी समझाओ, लेकिन कुछ लोगों को बातें समझ में नहीं आती है। सोशल मीडिया कोई हलवा नहीं है, सोशल मीडिया कोई हलवा नहीं है, सोशल मीडिया एक जिम्मेदारी का काम है। अगर आप एक न्यूज क्रिएटर हैं, आप न्यूज बनाते हैं, आप खबर बताते हैं किसी भी इंडस्ट्री की, तो आप सच्ची खबर बताएं, आप फर्जी खबर ना बताएं, आप अफवाह ना फैलाएं, क्योंकि अफवाह फैलाना एक जुर्म है, एक क्राइम है। जो सच है वही दिखाइए आप। आप अगर गलत खबर फैलाएंगे तो फिर इंसान को एक्शन लेना ही पड़ेगा। आपको बता दूं कि khesari lal yadav जी ने जैसा कि लाइव में बोला था कि अगर कोई गलत खबर, कोई फर्जी खबर मेरे खिलाफ किसी ने फैलाई तो मैं एक्शन लूंगा, और आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अब उन्होंने एक्शन लेना चालू कर दिया है। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, बहुत सारे लोग हैं अभी भी, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, फर्जी खबर फैला रहे हैं, जातिवाद पैदा करना चाहते हैं, यादव और बाबू साहेब सिंह को लड़ाना चाहते हैं। ये दो चार कलाकारों के चक्कर में पूरा बिहार क्यों जले, पूरी यादव जाति क्यों जले, पूरे जो बाबू साहब हैं, जो सिंह की कौम है, वो क्यों जले? आखिर में आम आदमी की क्या गलती है? आप लोगों के चक्कर में जो यादव होगा, जो सिंह होगा, वो आपस में दुश्मन बन जाएंगे, कट्टरपंथी हो जाएगा। आपको पता नहीं है कि कितना बड़ा आंदोलन हो सकता है। आप लोगों को लग रहा है कि बस व्यू आ रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं, लेकिन इसके माध्यम से कितनी बड़ी कंट्रोवर्सी होगी आपको नहीं पता है। आप लोग हमेशा कहते हैं कलाकार की कोई जात नहीं होती, तो आज फिर यादव और छत्री सिंह क्यों आ रहे हैं? आप लोग कलाकार बने रहिए, आम लोगों की भावनाओं के साथ आप लोग क्यों खेल रहे हैं? जिस लड़के ने भी गंदा गाना गाया, अब वह जातिवाद का सहारा क्यों ले रहा है? कोई भी इंसान हो, चाहे बड़ा स्टार हो, चाहे छोटा कलाकार हो, कोई भी हो, जातिवाद का सहारा आप लोग मत लीजिए। ये आम आदमी के ऊपर असर पड़ता है। आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है। और जितने लोग फेक न्यूज बना रहे हैं, फर्जी न्यूज बना रहे हैं कि फलनवा जेल चला गया, फलनवा को पुलिस ने पकड़ लिया, आपके पास जो रिपोर्ट आई है पहले उसको खबर करिए कि सत्य उसमें कितना है, फिर आप ये पब्लिक तक खबर पहुंचाइए। बिना जाने बूझे मोबाइल उठा के बस धड़ाम करके आप लोग खबर बना दे रहे हैं, ये गलत है। मिसयूज मत करिए, फेक थंबनेल मत लगाइए, कुछ अर्थ होना चाहिए। प्लीज आप सबसे रिक्वेस्ट है, नहीं तो फिर अंत में क्या होगा, यही होगा, यही चीजें होंगी। बड़े मेहनत से आदमी चैनल तैयार करता है। मैं मानता हूं कोई स्ट्राइक मारेगा, आप काउंटर करोगे, वो रिकाउंटर करेगा, फिर यूट्यूब क्या करेगा, आप दोनों को कोर्ट में भेज देगा, कोर्ट कचहरी होगा। तो आप गंदी खबर फैलाते ही क्यों हो? जो सच है वो दिखाओ, जो सही है वो दिखाओ, जो जेल गया उसको बोलो जेल गया। ऐसी चीजें मत करो। खास तौर में हाथ जोड़ता हूं मैं, हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, जातिवाद मत फैलाओ, यादव छत्ती ब्राह्मण ठाकुर मत करो आप लोग, प्लीज। आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप लोग ऐसा ना करें प्लीज।